Hello what's up guys, my name is Binod Bahadur Thapa and welcome to JavaScript in 100 days. जी हाँ गाइस, तो ये हमारा JavaScript का 100 डेज का सीरीज चल रहा है, जहाँ है आज हमारा सेवनटीन्थ डे। 17 को हिंदी में क्या बोलते हैं? सत्रह मीन्स खतरा, you know. <laughs> तो आज का जो वीडियो होगा गाइस थोड़ा सा खतरा हो सकता है आप लोगों के लिए, जहां मैं आज आपको बताऊंगा एक चेनिंग मेथड। फाइनली, क्योंकि हम धीरे धीरे you know like सत्रह फिर बीस तीस चालीस, तो अपना जो कॉम्प्लेक्सिटी वो हम बढ़ाएंगे, बट आज मैंने थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स बढ़ाया है, बट आपको मज़ा आ जाएगा, ठीक है। सो, uh, देखो क्वेश्चन तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, and that is we need to convert any string into इधर camel case and a snake case, जिसमें से कैमल केस तो मैं आपको बताऊंगा, बट ये जो स्नेक अंडरस्कोर केस जो है वो आपको एज अ होमवर्क खुद से करना होगा, एंड ये होमवर्क आपको करना ही होगा guys, no matter what, and आप कमेंट भी जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। सो गाइस सिंपल है आज का क्वेश्चन। तो हमें कोई भी ये जो स्ट्रिंग दिया होगा उसको हमें क्या करना है, कैमल केस में कन्वर्ट करना है, एंड हमारा आउटपुट कुछ फर्स्ट वर्ड का जो, अ, फर्स्ट लेटर है वो तो नॉर्मल रहेगा, लेकिन उसके बाद से जो second third fourth and so on चलता जाएगा, उसका जो फर्स्ट लेटर है उसको कैपिटल करना है। And we need to like keep in mind and that is कि सिर्फ फर्स्ट लेटर को ही हमें कैपिटल करना है। उसके बाद चाहे जैसे यहाँ पे ए आप देख सकते हो कैपिटल है, मुझे उसको स्मॉल करना होगा। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत सभी लोग यहाँ पे भूल जाएंगे। So now guys it's awesome opportunity for you to try it yourself. तो अभी कीजिए वीडियो को आप पॉज एंड, uh, ट्राई कीजिए बस आप, ठीक है। ऑलराइट गाइस, तो I hope आपने ट्राई किया होगा। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि हम इसको कैसे कर सकते हैं, देख लीजिए। सो, सबसे पहले तो हम चलते हैं यहाँ पे कॉन्स्ट टू कैमल केस है ना, तो इस तरीके से हम चल लेते हैं यहाँ पे, and let's sorry it's not an array it's a string. तो हम सबसे पहले काम कर लेते हैं ना, यहाँ पे हम ये जो मेरा एस टी आर है गाइस उसको मैं आ, क्योंकि देखो मुझे तो खाली कैमल केस में चाहिए एंड कैमल केस में कोई स्पेस नहीं होता है, right. So what I can do is let's go with S T R dot trim. सबसे पहले मैं इसको ट्रिम कर देता हूँ, ठीक है। Then मैं उसको क्या कर दूंगा गाइस, स्प्लिट कर दूंगा अलग अलग with the help of that space. This is it, ठीक है। तो मैं सिंपली कंट्रोल एस सेव कर देता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ, आप लोगों को कंसोल डॉट लॉग या एस टी आर करके दिखाता हूँ, ठीक है। अगर ये मैं करता हूँ तब आप देखो hello world and then Thapa मुझे आ गया है ना, ऑसम। अब मैं इसको बहुत ईजिली लाइक you know ये तो अब एक एरे हो गया, एंड एरे के हर एक एलिमेंट को मुझे आई मीन एरे के हर एक एलिमेंट का जो फर्स्ट लेटर है उसको कैपिटल करना होगा, कैपिटल करना होगा, लेकिन जो फर्स्ट, uh, इंडेक्स नंबर पे उसको छोड़ के बाकी सबका जो फर्स्ट लेटर है उसको कैपिटल करना होगा, राइट। तो अब आप ये सोचिए कि एक एरे है एंड मैं अब उसको कैसे कर सकता हूँ, बस अब आप आपको इतना सोचना है क्योंकि मैं ऑलरेडी एरे में कन्वर्ट कर चुका हूँ। तो सोचिए हम क्या कर सकते हैं।
आई होप गाइस आपने सोचा होगा, ठीक है। देखो ऑब्वियसली लूप तो मुझे चलाना है, मैं फॉर ऑफ या फॉर इन नहीं चला सकता, मैं फॉर ईच नहीं चला सकता क्योंकि वो रिटर्न नहीं करता है। बट हाँ, I have a map, filter and so on, but let's go with map, you know, let's go with map. मैं यहाँ पे चलता हूँ, S T R will be equal to guys S T R dot map method, ठीक है। एंड मैप में भी वही आपका, so, uh, what we have, we have a current element जो भी आपका होगा, right. Then we have a index, but, uh, I don't think कि हम इंडेक्स की कोई नीड है, राइट। एंड, uh, या बाय द वे आई, या मुझे इंडेक्स की नीड है, मैं बताता हूँ क्यों। सबसे पहले अगर हमारा जो इंडेक्स है, ठीक है, if it is triple equal to zero, मतलब जो हमारा सबसे पहला एलिमेंट होगा उसको तो रिटर्न कर दो एज इट इज, उसको कुछ नहीं करना है हमें, उसको छूना भी नहीं है रे बाबा, उसको एज इट इज रिटर्न कर दो, राइट। तो इतना तो मेरा काम हो गया, राइट। अब हम एक और काम करते हैं यहाँ पे, एल्स अगर ये फर्स्ट वाला छोड़ के बाकी जितना भी रहा, मुझे क्या करना होगा guys, I need to return जो भी मेरा करंट एलिमेंट का जो फर्स्ट लेटर है। अब आप मुझे एक बात बताओ कि आप फर्स्ट लेटर को कैसे टारगेट कर सकते हो। सोचो कि एक एरे में एक एलिमेंट का सिर्फ एक फर्स्ट लेटर या कैरेक्टर को कैसे आप फाइंड आउट कर सकते हो। It's easy, we have option, right, ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, जिसमें we have a character at zero index पे जो भी रहेगा उसको टू अपर केस कर दीजिएगा। एंड अभी देखो क्या होता है, मैं अगर आप इतना सिर्फ करके इसको रन करोगे ना, इसको मैं हटाता हूँ, इसको रन करता हूँ, तो ये देखो hello world and then Thapa. एक सेकेंड, ये क्या हो गया, कंट्रोल एस सेव कर रहा हूँ, ठीक है। आ, ओके ओके, ओ सॉरी, ये पता क्यों ऐसा हो रहा है, क्योंकि कंसोल डॉट लॉग तो मैं वहाँ पे कर रहा हूँ, मुझे अब वो वहाँ पे नहीं यहाँ पे करना होगा। कंट्रोल एस सेव करता हूँ। अब मैं अगर रन को देखा क्या हुआ, अगर फर्स्ट इंडेक्स नंबर है, I mean if the index number is triple equal to zero, तब तो एज इट इज रहेगा। उसके अलावा जितने भी आपके एलिमेंट है उसका जो फर्स्ट लेटर है उसको कैपिटल कर दो, देखो डब्ल्यू एंड देन टी बराबर हुआ। लेकिन ये डब्ल्यू के बाद ओ आर एल डी, फिर टी में भी ये एच ए पी ए, ये कहाँ गया, तेल लेने कहाँ गया ये नहीं मालूम, राइट। तो हम क्या करेंगे, मुझे उसको कॉन्कैटिनेट करना होगा। फर्स्ट लेटर को तो मैंने कैपिटल कर दिया, उसके बाद का लेटर का क्या भाई, वो आप मुझे कहाँ से मिलेगा, सोचो। अभी आपको ये सोचना है कि आपने स्ट्रिंग्स पढ़े हैं अगर JavaScript में, जो कि आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने स्ट्रिंग्स बहुत अच्छे से पढ़ाया था, पूरा एनिमेशन के थ्रू आपको समझाया था। ये भी बताया था कि अगर आपके पास एक वर्ड है, उस वर्ड को अगर आपको ऐड करना है, रिमूव करना है, डिलीट करना है, अपडेट करना है या खाली रीड करना है, अगर पाँच लेटर है तो अगर आपको तीसरा चौथा पांचवा ही चाहिए या खाली एक ही चाहिए, वो सब कुछ मैं आपको बता चुका हूँ।
आपको जस्ट कंफ्यूजन हो सकता है, इधर we should go with splice method और अ स्लाइस मेथड, बट यहाँ पे हम स्लाइस के साथ जा सकते हैं। Let's say we have a current element dot slice, मतलब मुझे एक हिस्सा चाहिए खाली, not a splice, it's a slice, है ना। स्लाइस में मैं लिख दूंगा वन, एंड मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूँ, डॉट टू लोअर केस, मतलब खाली उसको छोड़ के, है ना, लोअर एंड देन केस, तो बाकी जो भी सबको लोअर केस भी कर दो आप, लगे तो यहाँ पे भी आप इसको भी डॉट टू लोअर केस कर सकते हो, टू लोअर केस इस तरीके से, ठीक है। या this is it, control S save. अब अगर इसको मैं रन करता हूँ एंड फिर से मैं रन करता हूँ, you know, and boom guys, so it's a hello world and then Thapa, मेरा काम हो गया। अब मुझे क्या करना है, I just need to like join, है ना, जैसे स्प्लिट की थी, अब मुझे बस इसको ज्वाइन कर देना है। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ, रिटर्न ये जो भी मेरा S T R dot join, and मुझे एक इस, इस तरीके से लिखना होगा एंड इसको मुझे ऊपर करना होगा, ठीक है। बस मैंने ज्वाइन लिख दिया एंड मेरा काम हो गया। अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ तो देखो हेलो वर्ल्ड थापा, मेरा काम हो गया। ये, ये इस पे मत ध्यान दो क्योंकि वो तो वो है, ये है हमारा कंसोल है ये। इसको फिलहाल के लिए अब मैं क्या कर देता हूँ गाइस, कमेंट कर देता हूँ, कंट्रोल एस सेव। अब अगर इसको मैं रन करता हूँ so it's a hello world and then Thapa, देखो यू इजीली मेरा काम हो गया, राइट। सो यार दिस इज इट, आज इस वीडियो के इतना ही, लेकिन मैंने आपको कहा था सत्रह मीन्स खतरा। इसको अब मैं ना यहाँ पे ना गाइस मैं चेनिंग मेथड यूज कर सकता था या मेथड चेनिंग आप कुछ भी कह सकते हो। मेरा गला बैठ गया आज, बट कोई नहीं, देख लीजिए। इसको मैंने हटाया। अब ये जो मेरा स्प्लिट के बाद मैंने डॉट मैप कर दी, ठीक है। ये जो मेरा ज्वाइन वाला जो पार्ट है इसको भी मैं हटा रहा हूँ, इस स्ट्रिंग को भी हटा रहा हूँ, डॉट कर दिया, कंट्रोल एस सेव। देखो ये आपका क्या हो गया, मेथड चेनिंग हुआ कि नहीं। और ये जो पार्ट दिख रहा है एंड बस अब यहाँ पे भी ये इस तरीके से लिखने की नीड ही नहीं है, खाली आई नीड टू रिटर्न ये जो भी मेरा स्ट्रिंग था, मेरा काम हो गया, कंट्रोल एस सेव, ठीक है। तो एस टी आर को सबसे पहले मैंने ट्रिम किया, उसका जो भी आउटपुट आया उसको मैंने स्प्लिट कर दिया, उसका जो भी आउटपुट आया रिजल्ट मैंने मैप मेथड चला दी एंड उसका जो रिजल्ट आया मैंने उसको ज्वाइन कर दिया। सो ये इस तरीके से आई गेस अभी तक का हमारा ये जो, अ, सीरीज था उसमें ये जाके आपको कहीं ना कहीं एक यूजफुल लगा, अच्छा यार मैं तो इस तरीके से भी कर सकता हूँ, है ना। करने के बहुत तरीके, लेकिन मैंने जानबूझ के ये तरीका दिखा, स्टेप बाय स्टेप मैं गया, आउटपुट दिखा एंड मैंने ये बताया कि ये आप अगर कर लेते हो उसको आप इस तरीके से भी कर सकते थे, राइट। इसको भी अगर मैं रन करता हूँ तो आना मुझे सेम ही है, वही आपका जो भी आउटपुट होगा हेलो वर्ल्ड थापा इस तरीके से कैमल केस में, ठीक है। सो गाइस या दिस इज इट, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। Let me know in the comment section आपको आज का वीडियो कैसा लगा। आई नो आपको पसंद आए तो प्लीज लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिए ऑसम।
एंड दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा। एंड आपके लिए होमवर्क है and that is now you need to convert, मैंने तो कैमल केस में की, but you need to convert it into a snake case. Snake case में कैसा होता है ये आप देख लीजिए, स्नेक अंडरस्कोर केस, इस तरीके से जो भी वर्ड होगा उनके बीच में अंडरस्कोर आ जाएगा एंड कोई कैपिटल वैपिटल नहीं, सब लोअर केस में ही होगा, ठीक है। तो ये आपका होमवर्क है एंड आपको ये करना होगा। सो गाइस आज इस वीडियो के लिए इतना ही। अब हमारा नेक्स्ट टारगेट है 1 मिलियन सब्सक्राइबर। सो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा। मिलता हूँ मैं अब आपको नेक्स्ट वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.